तो काफी वक्त के बाद मतलब सच बता हूँ काफी वक्त के बाद मुझे एलियन अटक पर बेस्ट एक अच्छी फिल्म देखने को मिली मतलब सच बता हूँ तो मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि कुछ ऐसा भी हमको देखने को मिलेगा मैं बताता हूँ क्यों देखो एलि स्टोरी वही सारी चीज़े किसी पिटी हमको देखने को मिलती है जिस वज़े से मुवी को देखने में वो मज़ा नहीं आता है और वो फिल्में उस लेवल की इंट्रेस्टिंग होती भी नहीं है कि मैं आपको रिकमेंड कर पाऊं यह फिल्म है खुद बोलो कि हां फिल्म मतलब क्या है और एक्चुल में यह फिल्म हमें क्या दिखाती है अगर उसको आपको जाना है तो यह फिल्म आपको देखनी पड़ेगी जो कि मैं हाईली आपको रिकमेंड करूंगा यह करूंगा स्टोरी के अगर मैं बात करूं यह तो यहां पर सब कुछ सही चल रहा होता यहां पर धर्ती पर सब कुछ एकदम मस्त मगन एकदम इंजोईमेंट वाला सिच्वेशन रहता है लेकिन अचानक से कुछ एलियन्स आ जाते हैं धर्ती पर अब वो एलियन्स हैं या फिर नहीं एक बड़ी सी शिप हमें नजर आती है जिसके बाद धर्ती पर अचानक से को बचने बचाने की कोशिश कर रहे हैं तो क्या वो इन एलियन्स अटैक्श से खुद को बचा पाएंगे नहीं बचा पाएंगे और आके वो एलियन्स यहां पर क्यों आए हैं किस वज़े से आए हैं और यह सब आगर आपको जानना है तो आपको यह फिल्म देखनी है और वो खुद को किस तरह किसे बचा पा रहे हैं नहीं बचा पा रहे हैं क्या कि सारी सिच्वेशन से उसको हमें इस मूवी में दिखाए गया जो कि मैं यहां पर इसको नेगेटिव नहीं बोलूंगा क्योंकि इस तरह के फिल्मों में क्या होता है कि अगर सभी चीजों पर सभी केरेक्टर पर और सभी सिच्वेशन चीजें चल रहे हैं उस पर अगर फोकस ना किया जाया ना तो मूवी को देखने करना मजा खराब हो जाता है सज बता हूं पर यहां पर एक केरेक्टर पर पूरी फोकस करने के बाद दी यह जो फिल्म है काफी अच्छत और में देखने को मिलते हैं चाहे एलियंस के अटाइक्स के या फिर जो तबाही के सीन से में देखने को मिलते हैं वो काफी ज्यादा गजब है काफी ज्यादा भैंकर है काफी ज्यादा तगड़े हैं जिसको देखकर आपको लगेगा कि हां मैं एक तगड़ी एक तमदार फिल में कामियाब है और उसी वज़े से ये फिल्म और भी ज्यादा इंट्रेस्टिंग और मजएदार हो जाती है और हमारी क्रियोसिटी बनी रहती है कि हाँ अब कुछ ना कुछ बढ़ियां देखने को मिलेगा और ये फिल्म वाकई में हर बार हमें सर्प्राइस करती है हलाकि जो इस टाइब की फिल्म में ज़्यादा देख चुके हैं और ये फिल्म वाकई में काफी अच्छी entertaining movie है जिसको मैं बोल सकता हूँ और मुझे लगता है कि यह जो film है ना जो इस टाप की film है ज़ादा देखते हैं या अब नहीं भी देखते हैं तो मुझे लगता है कि एक तगडी sci-fi adventure movie है जिसको मुझे लगता है कि आपको ज़रूर देखना चाहिए और इस film को आप सबके साथ बैट कर देख भी सकते हो इंजोई भी कर सकते हो हलाकि थोड़े मोड़े अडल सीन से है मतलब किसिंग वगरे की सीन से है अगर आप उसको मैनेज कर सकते हो या उसके साथ आप comfortable हो तो बस देख लो जिसके साथ मर्जी देखना हो बाकि फिल्म मुझे पसंद आई फिल्म मुझे तगडी लगी देखा जाये तो मतलब इस तरीके की स्टोरी पर बेस्ट जितनी भी सारी मैंने फिल्में देखे हुई है उन सभी फिल्मों से कि आपको भी ये फिल्म ज़रू पसंद आईगी बाकि पेशन्स बना कर देखना फिल्म आपको अच्छा का सा इंटिटिन ज़रू करेगी मैं ये फिल्म आपको खुद रेकमेंड करता हूँ आप देखना मोई को मज़ाज ज़रूर आएगा बाकि डिटेल तो मैंने आपको यहाँ पर देखी दिये की ये फिल्म किस तरकी के ओडिये और नहीं है देखना ने देखना हूँ वो तो आपके मरजी है लेकिन अगर आपनी ये फिल्म देख लिया तो कैसर आपके एगुस्परिण्स इस फिल्म के साथ में मेरे सब आप कमेंट में शेयर जरू करना जुहार